नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. कुछ दिन पहले इंडिया टुडे का एक mood of the nation poll आया था। मूड ऑफ द नेशन मतलब देश का मूड इस वक्त क्या है, और उसमें निकल कर आया कि देश में लगभग बहत्तर प्रतिशत लोग मानते हैं कि मोदी सरकार अच्छा काम कर रही है, वो मोदी जी से खुश हैं। साथ में ये भी एक पोल में देखा गया कि आज अगर इलेक्शन होते तो BJP को दो सौ तिरासी यानी पूर्ण बहुमत मिलता और एनडीए जो है, एनडीए को दो तीन सौ सोलह सीट मिलते। ये अगर आप जनवरी मतलब कि Covid 19 के प्रकोप से पहले की तुलना में देखें तो जनवरी में 303 सीट एनडीए को मिल रहे थे इंडिया टुडे के ही mood of the nation poll में, और वो बढ़कर 316 हो गया। यानी कि ज्यादा लोग इस वक्त Covid 19 के बीच में मोदी जी और एनडीए को सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ इसी mood of the nation poll में एक चीज सामने आ रहा है कि Covid 19 के चलते 22% लोग यानी 100 में से 22 लोगों की या तो नौकरी गई है या बिजनेस ठप हो गया है। साथ में तिरसठ प्रतिशत लोगों की आय कम हो गई है Covid 19 के चलते। दोनों को मिला लीजिए तो पचासी प्रतिशत लोग देश के ऐसे हैं जिनकी या तो नौकरी गई है, बिजनेस ठप हो गया है या उनकी आय कम हो गई है। इसके बावजूद इसके बावजूद 77% लोग मानते हैं कि मोदी सरकार ने ये जो पूरा Covid 19 का मामला है इसको अच्छी तरह हैंडल किया है, अच्छी तरह, और कुछ मानते हैं बहुत ही अच्छी तरह हैंडल किया है। ये क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है कि जब लोगों की आय कम हो रही है, Covid 19 के केस बढ़े जा रहे हैं, फिर भी लोगों को लगता है कि मोदी सरकार बहुत अच्छा हैंडल कर रही है? क्या सच में परफॉर्मेंस अच्छा है या गोदी मीडिया ने झूठ फैलाकर सवाल ना पूछकर आपके दिमाग में बैठा दिया है कि बहुत अच्छा चल रहा है, सब कुछ चंगासी? इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। आपने एन आर नारायण मूर्ति का नाम सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो भी आप ये मान लीजिए कि कॉर्पोरेट जगत के ये बहुत बड़े दिग्गज हैं। इन्फोसिस नाम की आईटी कंपनी है, बहुत बड़ी आईटी कंपनी है, उनके एक संस्थापक हैं। एन आर नारायण मूर्ति शुरू से ही मोदी जी के समर्थक रहे हैं, प्रशंसक रहे हैं। समर्थक नहीं कहूंगा, प्रशंसक तो रहे ही हैं।
2018 में भी चुनाव होने से एक साल पहले उन्होंने कहा था कि मोदी सरकार अगर रहे आगे भी तो ये देश के लिए अच्छा होगा। अब ऐसे प्रशंसक भी कह रहे हैं कि अगर ठोस कदम ना उठाया जाए तो भारत की विकास दर, जिसको GDP ग्रोथ रेट कहते हैं, वो उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद सबसे निचले स्तर पे जा सकता है। GDP विकास दर माइनस फाइव परसेंट, यानी कि GDP विकास पांच परसेंट घट सकता है। सिर्फ एन आर नारायण मूर्ति नहीं है, आप देख लीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा जितने भी इंस्टीट्यूशन है, ब्रोकरेज है, अर्थशास्त्री हैं, ये सब कह रहे हैं कि भारत की GDP इस साल कम होगी। आप वर्ल्ड बैंक को ले लीजिए कि वर्ल्ड बैंक का मानना है कि इस साल भारत की GDP 3.2% कम हो जाएगी, बढ़ेगी नहीं। उसी तरीके से आप आईएमएफ ले लीजिए, आईएमएफ का कहना है कि 4.5% कम हो जाएगी। एशियन डेवलपमेंट बैंक को ले लीजिए, एडीबी, एडीबी कहती है कि भारत की GDP 4% घट जाएगी पिछले साल की तुलना में। अब आते हैं ब्रोकरेज अर्थशास्त्री बैंकों की बात करते हैं। नोमुरा कहती है भारत की GDP 5.2% घट जाएगी। इक्रा जो कि क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, उनका कहना है कि 9.5% भारत की GDP घट जाएगी। गोल्डमैन सैक्स कहती है कि भारत की GDP 4.4% घट जाएगी। यहां तक कि आप RBI का भी ले लीजिए, RBI ने कोई नंबर नहीं दिया है, लेकिन RBI ने भी कहा है कि भारत की GDP इस बार बढ़ेगी नहीं, विकास नहीं होगा, इकोनॉमी यानी कि टोटल जो GDP है वो कम हो जाएगी इस साल। अब Covid 19 के चलते ये तो होना ही था, लॉकडाउन था, फैक्ट्री बंद है, दुकानें बंद है, ऑफिस बंद है, GDP घटना ही है। लेकिन कहा जा रहा था कि धीरे धीरे जैसे ही लॉकडाउन खत्म होगा तब धीरे धीरे वापस हम लॉकडाउन से पहले की जैसी स्थिति थी वहां पर पहुंच जाएंगे। और जून में लग भी रहा था कि ऐसा होगा, लेकिन चिंताजनक बात यह है कि जून के बाद जुलाई आते आते जितनी भी रिकवरी हुई थी वो फिर से लग रहा है गायब होने लगी है। जैसे कि सबसे पहले हम जीएसटी का कलेक्शन ले लेते हैं, क्योंकि जीएसटी से हमें पता चलता है कि पूरे अर्थव्यवस्था में खरीद फरोख्त कितनी हो रही है। जीएसटी का अगर कलेक्शन ले ले तो जून में लगभग इक्यानवे हजार करोड़ की जीएसटी का कलेक्शन हुआ था, लेकिन वही अगर हम जुलाई में आ जाए तो वो जाकर सत्तासी हजार चार सौ बाईस करोड़ पे उतर आई है। यानी कि जून से जुलाई जीएसटी का कलेक्शन घटा है और लगभग 4% घट गया है। पिछले जुलाई की तुलना में अगर हम देखें तो वो बहुत ही ज़्यादा घटा है, लगभग 14% घट गया है। जुलाई में पेट्रोल डीजल की भी अगर हम बिक्री देख लें, क्योंकि पेट्रोल डीजल की बिक्री से हमें पता चलता है कि कितनी गाड़ियां चल रही है रोड पर, ट्रक कितना चल रहा है, कितना जनरेटर चल रहा है, इससे पता चलता है कि इकोनॉमिक एक्टिविटी फिर से वापस आ रही है। अगर हम जून में देखें तो सोलह दशमलव दो पाँच मिलियन टन पेट्रोल, डीजल इत्यादि की बिक्री हुई थी। वही अगर हम जुलाई में आ जाए तो दिखेगा हमको कि सोलह हजार, सोलह मिलियन टन से कम हुआ है, पंद्रह दशमलव छः सात मिलियन टन बिक्री हुई है, यानी साढ़े तीन प्रतिशत घट गया है पेट्रोल डीजल का जो बिक्री है, यानी फिर से इकोनॉमी जुलाई में स्लो डाउन कर रही है। जून में रेलवेज का ले लेते हैं कि रेलवेज डेली लेवल पर कितनी माल ढोती है। जून में डेली लेवल पर तीन दशमलव एक दो मिलियन टन, तीन दशमलव एक दो मिलियन टन माल ढो रही थी रेलवेज, और वही आकर जब हम जुलाई में आते हैं तो घटकर तीन दशमलव शून्य सात मिलियन टन पर आ गया है, यानी एक दशमलव छः प्रतिशत घट गया है डेली जो फ्रेट है रेलवेज का। फिर से हमें पता चल रहा है कि इकोनॉमी कम हो रही है, घट रही है, श्रिंक हो रही है। तो साफ है कि जो सुधार हमें जून में दिख रहा था वो जुलाई में जाकर धीरे-धीरे फिर से गायब हो रहा है, जैसे मैं कह रहा था। वैसे जून में भी कुछ खास रिकवरी हुई नहीं थी, क्योंकि सरकार ही एक डेटा निकालती है जिसको इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन कहा जाता है, जिससे हमें पता चलता है कि दुनिया देश के फैक्ट्रियों में कितना उत्पादन हो रहा है। खैर अप्रैल में बहुत गिरी थी, मई में थोड़ा सा रिकवरी आया है, जून में रिकवरी थोड़ा कम है लेकिन आया है। पिछले जून की तुलना में इस जून में कुल उत्पादन फैक्ट्रियों में हमारे देश में साढ़े सोलह प्रतिशत के आसपास घट गई है। लेकिन अगर इसी में हम सिर्फ दो सेक्टर हटा दें, एक है तंबाकू यानी सिगरेट बीड़ी का उत्पादन, वो हटा दीजिए, और Covid 19 के बीच में आप दवाइयों का उत्पादन तो ज़्यादा होगा ही, दवाइयों का उत्पादन ये दो आप हटा दीजिए तो गिरावट 21 प्रतिशत से ज़्यादा है। जहां इन दोनों को मिला के साढ़े सोलह प्रतिशत था, गिरावट 21 प्रतिशत से ज़्यादा है पिछले जून की तुलना में, यानी कि जून में भी हालत अच्छी नहीं है। और गिरावट मतलब क्या है, अगर किसी भी सेक्टर में गिरावट है तो आप मान लीजिए वो सेक्टर कच्चा माल कम खरीदेगी, मशीन कम खरीदेगी और लोगों की छटाई करेगी। अगर छटाई भी ना करे तो कम से कम उनका वेतन काट देगी। तो ये तो था जून की बात मैं कर रहा हूं, लेकिन जून के बाद जुलाई में क्या रिकवरी अच्छी होने वाली है? जी नहीं, जो संकेत आ रहे हैं, पहले ही मैंने बताया कि जुलाई और भी बुरा है, ये चिंताजनक है। एक नाप जो देखते हैं अर्थशास्त्री उसको कहते हैं पीएमआई, यानी कि परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स। ये एक सूचक है जिससे हमें पता चलता है कि हर एक कंपनी में कितना माल खरीदा जा रहा है और उससे पता चलता है कि उत्पादन का लेवल कितना है। अगर ये लेवल 50 से ज़्यादा है, ये सूचांक अगर 50 से ज़्यादा है पीएमआई, तो माना जाता है कि उत्पादन फैक्ट्रियों में बढ़ रहा है। लेकिन अगर 50 से कम हो तो माना जाता है उत्पादन घट रहा है। खैर अप्रैल में ये जो सूचांक है पीएमआई वो 30 से नीचे चली गई थी, जो कि पीएमआई कैलकुलेशन के पूरे स्तर में सबसे निचला स्तर देखा गया था। धीरे धीरे ये ऊपर आई है, मई में ऊपर गई है और जून में जाकर सैतालीस दशमलव दो पर पहुंच गए थे। याद रखिएगा, मैंने कहा था कि 50 से ऊपर मतलब बढ़ रहा है, लेकिन जितना 50 से पास आ रहा है नीचे से उतना हमें लगेगा कि उत्पादन वापस आ रहा है। खैर, कहा जा रहा था हो सकता है जुलाई तक आते आते ये 50 से ऊपर चले जाए, यानी कि उत्पादन फिर से वापस बढ़ने लगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, उल्टा हुआ है। जुलाई में मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई यानी कि जो फैक्ट्रियों का उत्पादन है वो उसका स्तर सैतालीस दशमलव दो जून में था, वहां से घटकर छियालीस पर आ, आ गया है। और ये गिरावट ऐसे वक्त हो रहा है जब बाकी के देशों में, दुनिया के बड़े इकोनॉमियों में पीएमआई बढ़ा है जुलाई में, घटा नहीं है। बहुतों में तो 50 से ज्यादा हो गया है। अगर हम चीन के साथ हमारी तुलना करें, चीन जो कि Covid 19 जहां पे शुरू हुआ था उसके साथ हमारी तुलना करें तो जून में चीन की पीएमआई इक्यावन दशमलव दो तक पहुंच चुकी थी, यानी कि जून में ही पता चल रहा था कि चीन में फैक्ट्रियों का उत्पादन बढ़ रहा है। उस वक्त जैसे मैंने आपको कहा था कि भारत में सैंतालीस दशमलव दो था, कहा जा रहा था जुलाई में हम भी 50 से ऊपर जाएंगे। जुलाई में क्या हुआ है, चीन में जाकर ये बावन दशमलव आठ पर पहुंच गया है, यानी कि उत्पादन और भी तेजी से बढ़ रहा है और भारत में छियालीस पर उतर आया है। चेंज क्या है एक महीने में, चीन में एक दशमलव छह पॉइंट बढ़ा है और भारत में एक दशमलव दो पॉइंट गिरा है। यानी कि हम दुनिया के दूसरे बड़े देशों के साथ या बड़ी इकोनॉमियों के साथ कंपेयर करें तो हमारी हालत और भी खराब है। मैं सिर्फ Coronavirus की बात नहीं कर रहा हूं यहाँ पे, याद रखिए Coronavirus भी तो है ही, डेली लेवल पर हमारे नंबर ऑफ केसेस ज़्यादा बढ़े हैं दूसरे दुनिया के देशों की तुलना में। मैं इकोनॉमी की बात कर रहा हूँ, परफॉर्मेंस की बात कर रहा हूँ, मैन्युफैक्चरिंग की बात कर रहा हूँ, इन सब में भारत अब पीछे आ गया है। फिर भी लोग सोच रहे हैं कि मोदी सरकार ये पूरा जो इकोनॉमी की बात है उसको बहुत अच्छी तरह हैंडल कर रही है। क्यों? क्योंकि आप बैठकर गोदी मीडिया पूरे दिन देखते हैं जो आपको सवाल पूछने नहीं देती है। किसी भी लोकतंत्र में, डेमोक्रेसी में सवाल पूछना बहुत ज़रूरी है, सिर्फ हम लोगों के लिए नहीं, सरकार के लिए भी, क्योंकि अगर सवाल न पूछे जाए तो सरकार को कैसे पता चलेगा कि उनको कौन सी नीतियां सुधारने हैं, क्या-क्या गलती कर रहे हैं। तो इसलिए सवाल पूछना बहुत ज़रूरी है। चलिए, आप दूसरे चीज़ों पे सवाल पूछना नहीं चाहते हैं, कम से कम इकॉनमी पर सवाल पूछना सीखिए, नहीं तो आपका जो पूरा इकॉनमी है, घर का इकॉनमी है, वो भी ठप हो जाएगा।